जैसे कि कभी कभी क्या होता है कि हमारे पास कुछ नंबर्स आते हैं और नंबर्स कभी प्लस में होते हैं और कभी माइनस में होते हैं। तो कुछ नंबर्स प्लस में है और कुछ नंबर हमारा माइनस में है। तो हम एब्सोल्यूट रेफरेंस करना चाहते हैं, मतलब कि प्लस माइनस में है वो माइनस में आ, ना रहे, प्लस में आ जाए, लेकिन जो प्लस है वो प्लस में रहे, उसी को बोलते हैं एब्सोल्यूट रेफरेंस। ओके सर, अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? कभी कभी हमें आ, हमारे पास जो data आता है, जैसे मान लीजिए data आया हुआ है, इसमें जो नंबर है वो हमारा पेमेंट है, मतलब कि हमें जो मिला है, और जो माइनस में है वो हमारा क्या है, डिस्काउंट्स है। तो नंबर और डिस्काउंट क्या बोलते हैं, दोनों मेरे लिए अर्निंग ही है ना, लेकिन सम करने पे माइनस माइनस हो जाएगा, प्लस नहीं रहेगा। तो उसके लिए हम यहाँ ए बी एस का फॉर्मूला लगाएंगे, सिलेक्ट करेंगे और ए बी एस जो है एब्सोल्यूट रेफरेंस में कन्वर्ट कर देगा और सारे नेगेटिव्स को पॉजिटिव एंड पॉजिटिव को नेगेटिव कर देगा। हालांकि नेगेटिव को पॉजिटिव करने का एक और तरीका है, जैसे माइनस में लिखा हुआ है इसको पॉजिटिव में करना है तो माइनस में इसको सेलेक्ट करके एंटर मार दे, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन इसमें प्रॉब्लम होता है कि अगर पॉजिटिव हुआ तो फिर नेगेटिव हो जाता है। ठीक है सर, डाउट इसमें?
नहीं, तो ये सिर्फ माइनस वाले को ये प्लस करेगा।
माइनस वाले को प्लस करेगा, प्लस को प्लस रखेगा, ए बी एस फॉर्मूला।
ठीक है।
ए बी एस के बाद फॉर्मूला आता है एग्रीगेट का। अब एग्रीगेट फॉर्मूला बताने के लिए हमें कुछ चीज़ें यहाँ बताने पड़ेंगे। पहले हम यहाँ पे कुछ नंबर लिख देते हैं। अब मेरे पास कुछ नंबर्स है, मुझे इसको सम करना। तो सम करने के लिए आप क्या करेंगे, आप इजीली इक्वल सम का फॉर्मूला लगाएंगे और सम कर लेंगे, राइट। लेकिन अगर आपके data में किसी भी तरह का एरर हुआ, जैसे कि आ, मैं यहाँ पे कर देता हूँ कि इसको डिवाइड बाय जीरो, तो यहाँ पे देखिए डी I V error आ गया, तो सम नहीं करेगा, क्योंकि किसी भी फॉर्मूले के इनपुट अगर एरर है तो रिजल्ट भी एरर ही आएगा। तो यहाँ पे हम एग्रीगेट फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। एग्रीगेट में आपको क्या करना है, सम, काउंट, मिनिमम, मैक्सिमम जो भी करना है उसको आप ले सकते हैं। लेने के बाद फिर आप जो है क्या इग्नोर करना चाहते हैं, तो हमने बोला कि ignore the error value. उसके बाद हम इसको सेलेक्ट करके एंटर मारेंगे तो आप देखेंगे कि रिजल्ट हमारे पास आ गया।
ठीक है सर। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे एग्रीगेट फॉर्मूला का इस्तेमाल किया। किसका? एग्रीगेट का। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है कि एग्रीगेट का यही रूल है और कुछ भी है, और भी तरीके हैं, तो आपको उसके लिए मुझे एक data पे ले जाना होगा। देखिए ये data हमने यहाँ पे data डाला हुआ है। अब मान लीजिए यहाँ पे मुझे इनका टोटल निकालना है, तो नीचे मैंने यहाँ पे टोटल का फॉर्मूला लगाया और यहाँ पे इक्वल सम करके मैंने इसको टोटल कर दिया। अब टोटल करने के बाद यहाँ पे टोटल दिख रहा है। अब बहुत सारे केसेस में हम लोग फिल्टर लगाते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे फिल्टर लगा लिया। फिल्टर लगाने के बाद मैंने एक ग्रेड कोड ओपन कर रहा है ना, ओके। बट यहाँ टोटल तो ओवरऑल का आ रहा है। यहाँ पे टोटल मैं चाहता हूँ टोटल सिर्फ विजुअल को ही दिखे, ओवरऑल ना दिखे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम यहाँ पे सब टोटल का फॉर्मूला लगाते हैं। तो यहाँ हमने सेलेक्ट कर लिया सम, सम के बाद हमने इसको सेलेक्ट कर लिया। तो ये कह सकते हैं कि सब टोटल फॉर्मूला एग्रीगेट का ही लोअर वर्जन है। अब मैं यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे एक ग्रेड को, यहाँ तेरह सौ आया, लेकिन प्रॉब्लम वही होगा कि इसके अंदर में अगर एरर आ गया, जैसे मैंने यहाँ पे एन ए का एरर दे दिया तो रिजल्ट आपका एरर ही आएगा, टोटल नहीं आएगा। तो इस केस में हम एग्रीगेट का फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, ना कि सब टोटल। तो एग्रीगेट फॉर्मूला सब टोटल का ही एडवांस रूप है। एग्रीगेट में आप average, count, count है, maximum, minimum, product, product multiply के लिए होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन, सम। मैंने यहाँ पे सम को लिया, कॉमा। अब पूछा जाता है इसमें क्या इग्नोर करना है, तो यहाँ पे देखिए इग्नोर नथिंग है, यहाँ पे ignore hidden and error value. अब हिडन क्यों किया, क्योंकि जब हम फिल्टर लगाते हैं तो आपका बाकी data हिडन ही तो होता है, इसलिए हमने हिडन को लिया। फिर हमने पूरी data को सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया, तो आप देखिए यहाँ पे फोर फाइव डबल वन आ गया। अब मैं इसको अगर फिल्टर लगाते हैं और किसी एक ग्रेड कोड को देखते हैं तो आप देखेंगे कि वही प्रॉब्लम होगा। आप देखिए आ गया तेरह सौ, कोई प्रॉब्लम नहीं।
Okay sir, तो एग्रीगेट का फॉर्मूला समझ में आ गया
सर एग्रीगेट में तो ऊपर नीचे दो टाइप का वो दिया हुआ था ना।
क्या? दो टाइप का समझे नहीं, इसमें बोल रहे हैं।
जैसे हम, हाँ ये दो टाइप का फॉर्मूला है ना, ऊपर और नीचे में क्या डिफरेंस है?
हाँ, तो इसमें ए, ए, नीचे एरे एग्रीगेट एरे को भी सपोर्ट करता है, तो नीचे जो आ रहा है वो एरे का ऑप्शन है, ठीक है ना। इसमें आप एक रेंज भी ले सकते हैं या करली ब्रैकेट में एरे भी ले सकते हैं।
उसको कैसे यूज करेंगे सर?
अब इसके लिए एरे फॉर्मूला आपको पढ़ाएंगे तो समझ में आएगा आपको। जैसे यहाँ पे मैंने कंडीशन लगा दिया कि इफ हमें उसी को सम करना है जो ग्रेटर देन फिफ्टी हो, ऐसे एरर इसको सेलेक्ट करके हमने बोला कि ग्रेटर देन फिफ्टी वाले को ही, ग्रेटर देन फिफ्टी है तो ये रिकॉर्ड आ जाए, अदरवाइज जीरो आ जाए, समझे? ये जो कंट्रोल शिफ्ट एंटर वाला system होता है वो G two is greater than G G fifty six fifty. Array formula में आपको ये चीज़ें समझाएंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा, उसके लिए एक परफेक्ट एग्जांपल है सर।
ठीक।
एरे फॉर्मूला जिसमें से आपने देखा हमने इफ में पूरा पूरा रेंज ले लिया, पर जनरली if में तो हम एक सेल लेते हैं ना, तो एरे यहीं पे यूज होता है जब एक पर्टिकुलर हम एक बड़ी के बड़ी एक ए ले लेते हैं, एक एरिया को ले लेते हैं।
हाँ जी।
ओके, वो हमारा एग्रीगेट फॉर्मूला कहलाता है। अब बात करते हैं अरेबिक फॉर्मूले की। देखिए हम लोग सीरियल नंबर लेते हैं ना, तो सीरियल नंबर में हम लोग मान लीजिए यहाँ पे one two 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 three four five इस तरह का हमने सीरियल नंबर ले लिया। लेकिन सीरियल नंबर में मुझे रोमन नंबर चाहिए, तो रोमन नंबर के लिए रोमन का फॉर्मूला लगाइएगा तो आपके सामने रोमन नंबर में दिखा देगा ये रोमन नंबर।
ओके, अब मुझे रोमन नंबर को नॉर्मल वापस नंबर में लाना है तो उसके लिए होता है अरेबिक का फॉर्मूला। तो अरेबिक फॉर्मूला वापस इसको सीक्वेंस नंबर में ला देगा। तो कभी कभी जब हम इसकी कुछ ऐसी डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं वर्ड टाइप की, उसमें हमारा ये सपोर्ट करता है अरेबिक फॉर्मूला। समझे सर? अरेबिक फॉर्मूले के बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास यहाँ पे सेलिंग मैथ, मतलब कि अब बात करते हैं राउंड करने की। तो राउंड के बाद चीज़ें एक बार जान लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आप लोग राउंड का यूज तो किए होंगे, राउंड का क्या यूज होता है वो तो आपने किया ही होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि अगर हमने कोई नंबर डेसिमल में लिया हुआ है, अब मुझे इसको राउंड करना। एक तो राउंड है कि आप फॉन्ट में जाके यहाँ से अपनी फॉर्मेटिंग चेंज कर देते हो ना, राउंड हो जाता है। लेकिन फॉर्मेटिंग चेंज करने पे विजुअल चेंज होता है, ओरिजिनल चेंज नहीं होता है। तो हमारे पास फॉर्मूला होता है राउंड का। राउंड फॉर्मूला बताता है कितने नंबर ऑफ डिजिट आपको लेना है। तो मैंने जीरो कर दिया तो राउंड आपका नियरेस्ट वैल्यू दिखा देता है। राउंड अप की बात करें तो राउंड अप हमेशा अपर में दिखाता है, राउंड डाउन डाउन में दिखाता है। तीन फॉर्मूले होते हैं राउंड के, जिसका यूज हम लोग office में करते हैं। ठीक है, तीन फॉर्मूले आपके होते हैं। तो ये तो हो गई हमें राउंड किसकी करने की, नंबर्स को राउंड। क्या सर? तो हमने डेसिमल्स में राउंड कर लिए। अब बात करते हैं नंबर को राउंड करने। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास जो ऑर्डर आया वो आया सात सौ इक्यासी पीस का ऑर्डर आया, लेकिन मैं दर्जन के हिसाब से ही बेचता हूँ। तो हम बोला कि भाई सात सौ इक्यासी नहीं मिलेगा, दर्जन के हिसाब से मिलेगा। तो उसने बोला कि मतलब ठीक बताओ कि अगर दर्जन के हिसाब से लूंगा तो सात सौ इक्यासी के आसपास कौन सा नंबर आएगा जो दर्जन के हिसाब से पूर्ण हो। तो उसके लिए हम लगाएंगे फॉर्मूला सेलिंग का, सेलिंग या सेलिंग मैथ, इसको सेलेक्ट करते हैं, कॉमा और सिग्निफिकेंट ले लेते हैं। तो ये बताया कि आपको सात सौ बानवे लेना पड़ेगा। कितना लेना पड़ेगा? सात सौ बानवे। समझे सर? समझे कि नहीं सर?
जी सर।
हम्म,
अब इसी में बंदे ने पूछा, हमने क्या किया, हमने बताया कि सात सौ इक्यासी में बारह के बारह दर्जन के हिसाब से सात सौ बानवे उनके नियरेस्ट होगा। लेकिन बंदे ने पूछा कि यार कुछ कम भी चलेगा, मुझे सेलिंग मत बताइए, मुझे बताइए कि फ्लोर, मतलब कि छोटा बताइए। तो फ्लोर का फॉर्मूला यहाँ पे होता है, या फ्लोर मैथ का, जो कि बताएगा कि सात सौ इक्यासी से कम क्या होगा। तो सात सौ इक्यासी से कम होगा सात सौ अस्सी। तो फ्लोर सेलिंग फॉर्मूला और फ्लोर फॉर्मूला आपका यूज का होता है नंबर को राउंड करने के लिए। किसके लिए? नंबर को राउंड करने के लिए। ओके, क्लियर सर? कोई डाउट इसमें सर?
नहीं सर।
नहीं सर।
नंबर राउंड करने के बाद हम बात करते हैं डेसिमल्स की। अब जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पे पच्चीस पॉइंट थ्री सिक्स आपको दिख रहा है, मुझे इसमें से डेसिमल को अलग करना। अब डेसिमल को अलग करने का कोई फॉर्मूला तो होता नहीं है, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाते हैं इंट का। इंट फॉर्मूला लगाते हैं, इंट डेसिमल अलग नहीं करता है, वो डेसिमल को रिमूव कर देता है। तो इसमें से सिर्फ डेसिमल कैसे अलग होगा, तो यहाँ पे सिंपली हम करेंगे कि विथ डेसिमल माइनस इंट, मतलब कि विदाउट डेसिमल, तो क्या रिकॉर्ड आएगा? डेसिमल का रिकॉर्ड आएगा। क्या सर?
हम्म,
इसमें डेसिमल अलग करने का एक और फॉर्मूला होता है मोड का, लेकिन मोड का फॉर्मूला रिमाइंडर निकालता है, मतलब कि शेषफल, मतलब चौदह को पांच से अगर हम डिवाइड करेंगे, भाग देंगे, तो कितना शेषफल आएगा, एक काम हमारा मोड का फॉर्मूला करता है। अब बोलेंगे कि सर मोड फॉर्मूला तो शेषफल निकालने का काम करता है, तो फिर हम इसका यूज डेसिमल को अलग करने में क्या कैसे करेंगे? तो देखिए, एक मैथमेटिकल थ्योरी कहती है कि किसी भी नंबर को अगर हम वन से डिवाइड करते हैं तो शेषफल जीरो आता है, लेकिन अगर हम वो नंबर डेसिमल में हो तो शेषफल जो है डेसिमल आएगा। तो यहाँ मैथमेटिकल थ्योरी का इस्तेमाल करते हैं, राइट।
पटेल जी कुछ पूछना है आपको? रानी पटेल जी मैसेज किए हैं, कुछ पूछना है? अब यहाँ बात आती है कि डेसिमल अलग करने का फायदा क्या है। क्या सर? क्योंकि जब तक किसी चीज को हम ये ना देख लें कि हमारा उसका क्या बेनिफिट है, तब तक क्या फायदा। तो यहाँ हम ये देखना चाह रहे हैं कि हमारे पास टुडे का फॉर्मूला होता है टाइम को लाने के लिए, नाउ का फॉर्मूला होता है डेट एंड टाइम दिखाने के लिए, बट सिर्फ टाइम के लिए कोई फॉर्मूला नहीं होता है। तो आप जो है, क्योंकि आप किसी भी डेट एंड टाइम को जनरल फॉर्मेट में करते हैं, तो जो देखेंगे कि ए नंबर जो होता है टाइम डेट होता है और जो डेसिमल होता है वो टाइम होता है। तो मुझे सिर्फ टाइम चाहिए, तो मुझे नाउ फॉर्मूले में से डेसिमल को अलग कर लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा। तो यहाँ मैं क्या करूंगा, मैं लगाऊंगा फॉर्मूला मोड का, मोड में लगाऊंगा नाउ का और नाउ में कॉमा वन करके एंटर प्रेस करूंगा, तो आप देखेंगे कि सिर्फ टाइम अलग हुआ। देखिए डेसिमल अलग हुआ। अब इसे टाइम फॉर्मेट लगा दूं तो सिर्फ टाइम अलग होगा। तो हर एक फॉर्मूले का अपना एक रोल होता है, इसका इस्तेमाल हम इसके अपने ऑफिशियल लाइफ में करते हैं। यूट्यूब पे जो लोग देख रहे हैं, अगर आपके पास कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं इसी रिलेटेड, इसी टॉपिक से रिलेटेड, तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं चैट पे लाइव हूँ। अब यहाँ अगली क्वेश्चंस पे आते हैं हम। अब बात करते हैं दो फॉर्मूला रैंड और रैंड बिटवीन की, रैंड और रैंड बिटवीन की। तो रैंड बिटवीन फॉर्मूला तो आपने हमेशा मेरे साथ बताया है, देखा है यूज करते हुए, रैंडम नंबर निकालने के लिए रैंड बिटवीन फॉर्मूला लगाया और यहाँ पे हमने बोला कि मिनिमम दस और मैक्सिमम नब्बे होना चाहिए, राइट। तो दस और नब्बे के बीच में जो भी प्रॉब्लम है, जो भी नंबर्स है, वो यहाँ पे दिख जाएगा और ये बार बार चेंज होगा। अगर मान लीजिए ड्रैग कर दें तो यहाँ पे आ जाएगा। ये ओ टी पी टाइप का होता है, जैसे मान लीजिए आपको चार डिजिट का ओ टी पी हमेशा एक नया ओ टी पी चाहिए, तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं फॉर्मूला रैंड बिटवीन, यहाँ पे वन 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 और कॉमा नाइन नाइन, मतलब कि चार डिजिट की सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या आप डाल दीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, तो हमेशा एक नंबर आएगा। तो रैंडम पासवर्ड के लिए भी मैं इसका यूज करता था, जब कहीं भी डबल क्लिक करते हैं तो चेंज होगा। इसी का एक फॉर्मूला होता है रैंड फॉर्मूला। तो रैंड फॉर्मूला भी सेम काम करता है, लेकिन वो डेसिमल में देता है। तो आपको रैंडम कोई टाइम चाहिए, तो आप इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए रैंडम एक टाइम आएगा हमारा, दिख रहा है बीस सत्ताईस दो चौंतीस, या एक रैंडम परसेंटेज चाहिए तो आप इसका यूज कर सकते हो कि तेईस परसेंट, बाईस परसेंट, सात परसेंट, रैंडम ये आएगा। रैंड बिटवीन का यूज इसके लिए होता है, ठीक है। उसके बाद तो नॉर्मल है, जैसे कि ऑड नंबर ऑड दिखाता है, इवन नंबर इवन दिखाता है, पाई आपका पाई का मान जो है three point one four one five दिखाएगा। पावर स्क्वायर के लिए होता है, स्क्वायर आता है, प्रोडक्ट आपस में मल्टीप्लाई करता है, ठीक है। ये सारी ये सब मेथड, ये आपका जो आ रहा है ना आपका ये सीक्वेंस फॉर्मूला, ये आपका एरे में बहुत यूज होता है, पहले नहीं था, नया फॉर्मूला है, आगे एरे फॉर्मूला बताऊंगा। सब टोटल बता ही दिया। ये आपका स्क्वायर रूट होता है, अगर मान लो सिक्सटीन का स्क्वायर रूट निकालना है तो हम इसका यूज करते हैं। उसके बाद सब टोटल बता ही दिया आपको। सम नॉर्मल ही है, सम इफ और सम इफ्स आपको हम कल की क्लास में बताएंगे। हाँ, एक सम प्रोडक्ट फॉर्मूला है, उसको आप सीख सकते हैं, वो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। सम प्रोडक्ट, तो सम प्रोडक्ट फॉर्मूला क्या करता है, चलिए हम बात करते हैं। जैसे मेरे पास क्वांटिटी है और यहाँ पे एम आर पी, तो क्वांटिटी में हमने कुछ नंबर्स दे दिए और एम आर पी हमने दे दिए, ठीक है। हमारे पास क्वांटिटी है और एम आर पी, मतलब कि मेरे पास इतने पीसेज इस रेट से बिके हैं, तो टोटल अमाउंट कितना होगा। टोटल अमाउंट के लिए जनरली आप क्या करेंगे, इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे इस तरह से, और मल्टीप्लाई करके फिर ड्रैग करके फिर सम करेंगे। लेकिन मैं चाहता हूं कि नहीं, मैं मल्टीप्लाई ना करूं, मैं इकट्ठा यहीं पे सम करूं। तो इक्वल मैं सम का फॉर्मूला ना लगा के सम प्रोडक्ट का फॉर्मूला लगाऊंगा और इसको सिलेक्ट करूंगा, कॉमा इसको सिलेक्ट करूंगा और एंटर प्रेस करते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ पे देखिए आपके सामने आ गया six five five seven four, six five five seven four, ठीक है। तो इसने मल्टीप्लाई भी कर दिया और सम भी कर दिया। अब आप लोग इसकी